Hello guys, welcome to my channel. आज का विनोद का क्वेश्चन है गुरुजी के लिए कि गुरुजी ये बताइए कि आइडिया जनरेशन क्या है और आइडिया जनरेशन के डिफरेंट सोर्सेज क्या-क्या होते हैं और क्या-क्या डिफरेंट मेथड्स हैं आइडिया जनरेशन के। तो गुरुजी बोलते हैं देखो, आइडिया जनरेशन और ideation is the act of forming ideas. मतलब कि आइडिया जनरेशन या इसे हम आइडिएशन भी बोलते हैं, इसका मतलब क्या है कि आइडिया बनाना या आइडिया क्रिएट करना। तो आइडिया किसी न किसी सोर्स से आता है बेसिकली, ठीक है ना। जब आप कुछ एक्सपीरियंस करते हो या जब आप कुछ ऑब्जर्व करते हो तब आपके पास क्या है, आइडिया जनरेट होता है या आइडिया आता है, ठीक। तो ये क्या है, एक क्रिएटिव प्रोसेस है। वही लिखा है देखिए, it is a creative process that a company use to figure out solutions to any number of difficult challenges, ठीक है। तो ये एक क्रिएटिव प्रोसेस होती है जो एक बिजनेस में, मतलब कोई किसी भी तरीके का बिजनेस हो सकता है, चाहे आप नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो या कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस हो, तो उसमें क्या है कि जो भी प्रॉब्लम आ रही है उससे डील करने के लिए इस आइडिया जनरेशन का यूज़ होता है, ठीक है। It involves coming up with many ideas in a group discussion, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें ग्रुप डिस्कशन होता है। जैसे आ, कभी कोई प्रॉब्लम आ गई सपोज आपके पास, ठीक है ना, तो आप क्या करेंगे, अपने सारे फ्रेंड्स से या जो भी रिलेटिव हैं उनसे डिस्कस करते हो, ठीक है। फिर इससे आ, किसी आइडिया पे आप आते हो कि उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस तरीके से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग लोग क्या करते हैं, अपना अलग-अलग सजेशन देते हैं, अपना अलग-अलग आइडिया बताते हैं, ठीक है। तो उसमें से क्या करना होता है, आपको बेस्ट आइडिया को सेलेक्ट करना होता है, ठीक है ना। It involves, इसमें क्या क्या होगा, पहले तो ग्रुप डिस्कशन होगा, ठीक है ना, उसमें कई सारे आइडियाज़ आएंगे, उसमें से आपको बेस्ट आइडिया सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। फिर इसके बाद working to create a plan to implement the idea, जो आइडिया आपने सेलेक्ट किया उसको इम्प्लीमेंट करने का आपको प्लान तैयार करना पड़ेगा। और फिर फाइनली आप क्या करते हो, उस प्लान को एग्जीक्यूट करते हो, execution of the plan. It is basis of innovation, मतलब कि अगर इनोवेशन करना है आपको कुछ या क्रिएटिव करना है तो आइडिया जनरेशन क्या है, मस्ट है। अच्छा, अब हम बात करते हैं सोर्सेज की। तो देखिए, सोर्सेज ऑफ आइडिया जनरेशन दो तरीके के सोर्सेज होते हैं, एक्सटर्नल सोर्स होगा या तो इंटरनल सोर्स होगा, ठीक है। एक्सटर्नल सोर्सेज क्या हैं, ये सोर्स बेसिकली कंपनी के बाहर के होते हैं, ठीक है। जैसे फर्स्ट क्या दिया हुआ, कस्टमर्स हो गए, कॉम्पिटिटर्स हो गए या सप्लायर्स हो गए। मीन्स कि जब आप अपने कस्टमर्स या कॉम्पिटिटर्स या सप्लायर्स से बात करते हैं तो वो अपने अपने आइडिया देते हैं कि भाई प्रोडक्ट में आप ये चेंज कर लीजिए, ये फ्लेवर चेंज कर दीजिए इसका थोड़ा सा, या इसकी पैकेजिंग चेंज कर लीजिए, इससे आपका प्रोडक्ट और बेटर हो जाएगा। तो आइडिया आपके पास कस्टमर, कॉम्पिटिटर या सप्लायर से आ रहे हैं। दूसरा क्या है, पब्लिश्ड इंफॉर्मेशन, ट्रेड मैगजीन। कई तरीके की ट्रेड मैगजीन वगैरह पब्लिश होती रहती हैं, तो उसमें कई सारे आइडियाज़ होते हैं, तो वहाँ से आप आइडिया जनरेट कर सकते हो उनको पढ़ के। Next, channel members. Channel members मतलब कि जैसे जब आप कोई चीज़ मैन्युफैक्चर करते हो तो वो जब सप्लायर सप्लाई होगी कस्टमर तक या रिटेलर तक, उसके बीच में जो होते हैं, जैसे क्या हो गया, होलसेलर हो गया, ठीक है ना, या डीलर हो गए, तो उनके थ्रू भी आपको आइडिया आ सकते हैं, ठीक है ना, आप आइडिया जनरेट कर सकते हो उनसे बात करके। Next is government, law and regulation, universities, ठीक है ना। यूनिवर्सिटीज़ में भाई आपने कोई अगर रिसर्च की है या कुछ भी किया है, या गवर्नमेंट के तरफ से भी कुछ आइडियाज़ आपके पास आ सकते हैं। Next is internal source. Internal source मतलब कि ये कंपनी के अंदर से आइडिया जनरेट होंगे। जैसे कि पहला हो गया इंटरनल आर एन डी। आपको पता है कि कंपनी के खुद के आर एन डी सेंटर्स होते हैं, ठीक, तो जब वहाँ से इंफॉर्मेशन मिलेगी तो आप उससे क्या होगा, उससे उस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आप आइडिया जनरेट कर सकते हो, या एम्प्लॉयज़ हो सकते हैं वहाँ के, वो आइडिया दे सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं, ठीक है ना। कंप्लेंट सिस्टम मतलब कि जब कम कस्टमर या सप्लायर से जब कोई कंप्लेंट आती है, ठीक है, तो उससे भी आपको क्या होगा, एक आइडिया आप जनरेट कर सकते हैं, या आइडिया जनरेट करने में उस पर हेल्प मिलेगी कि भाई उस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व करना है, तो वहाँ से भी आइडिया आप जनरेट कर सकते हो। नेक्स्ट क्या है, कस्टमर सर्विस। मतलब जब आप कस्टमर से डील करते हो, ठीक है ना, ये कंपनी के अंदर ही कोई बंदा या बंदी क्या है, फ़ोन के थ्रू या मेल के थ्रू क्या है, कम्युनिकेशन कर रहे हैं या कन्वर्सेशन कर रहे हैं, तो उससे पता लगेगा कि हाँ इस आइडिया के थ्रू हम प्रोडक्ट को और ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, वहाँ से हमें आइडिया मिल सकता है, ठीक। तो ये तो हो गए सोर्सेज। नेक्स्ट है methods ऑफ आइडिया जनरेशन। तो methods ऑफ आइडिया जनरेशन में क्या है कि बेसिकली बेसिकली देखिए जो हमने अभी डिस्कस किए ये तो सोर्सेज हो गए, इसके अलावा कुछ मेथड्स होते हैं और टेक्निक्स होते हैं जिसके यूज़ करके आप आइडिया को जनरेट कर सकते हैं, जो कंपनीज में यूज़ होता है। जैसे कि पहला हो गया फोकस ग्रुप। फोकस ग्रुप्स क्या होते हैं? Group of individuals providing information in a structural format. यहाँ पे क्या होता है कि ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स होते हैं जो एक फॉर्मल वे में या स्ट्रक्चरल फॉर्मेट में, स्ट्रक्चरल वे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है।
फिर क्या होता है, a moderator leads a group of people through an open in depth discussion. वहाँ एक मॉडरेटर भी होता है जो उस ग्रुप को लीड कर रहा होता है, ठीक। तो वहाँ पे एक, एक तरीके का ओपन डिस्कशन होता है, इन डेप्थ डिस्कशन होता है, और इससे एक सिस्टमेटिक तरीके से, सिस्टमेटिक वे के थ्रू क्या है, एक आइडिया जनरेट होता है, ठीक। Next is brainstorming. Brainstorming क्या है कि ब्रेन स्टॉर्मिंग जैसे कि देखिए वर्ड ही है, इसका मतलब क्या है कि दिमागों का तूफान। इसमें क्या होता है कि एक ग्रुप में कुछ लोग बैठते हैं और फिर एक फ्रीली डिस्कशन होता है। लिखा भी है people can speak out their ideas freely without fear of criticism. मतलब कि ऐसा नहीं कोई किसी की टांग खींचेगा, कोई किसी के बारे में कुछ गलत बोलेगा, ऐसा नहीं होता है। बिना रोक टोक के क्या होता है, डिस्कशन होता है। इसमें छः से दस लोग होते हैं, सिक्स टू टेन पीपल्स होते हैं, तो वो अपने अपने आइडियाज़ शेयर करते हैं, ठीक है। अब वो आइडिया किसी भी लेवल का हो सकता है, ठीक। लेकिन क्या होता है, इस तरीके के डिस्कशन से even strange ideas are accepted with open hands. तो अगर कोई इवन कोई स्ट्रेंज आइडिया भी है, ठीक है ना, अजीब तरीके का आइडिया भी है, तो भी उसको क्या कर सकते हैं हम, उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं अगर वो सही है, ठीक है ना, ठीक बैठता है तो। तो <coughs> यहाँ बेसिकली हो क्या रहा है कि आइडियाज़ का तूफान तरीके का आ रहा है, ब्रेन स्टॉर्मिंग हो रही है, और उसमें क्या होगा, कुछ भाई अच्छे आइडिया भी आप निकाल सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट is brain writing. तो ये ब्रेन स्टॉर्मिंग की तरह ही है, बस इसमें क्या होता है कि इसमें ओपन डिस्कशन उस तरीके का नहीं होता। यहाँ पे भी बहुत सारे लोग होते हैं, बट यहाँ पे वो अपने आइडियाज़ को बोलते नहीं हैं, बल्कि राइट डाउन करते हैं, पेन डाउन करते हैं अपने आइडियाज़ को, ठीक है, और फिर उसको एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, ठीक है। अब जिसके साथ आपने शेयर किया है वो उसमें कुछ करेक्शन करेगा, ठीक है ना, कुछ पॉजिटिव कुछ नेगेटिव निकालेगा, ठीक है ना। करेक्शन करने के बाद फिर वो दोबारा शेयर कर देगा पूरे ग्रुप में, ठीक है ना। तो कुछ टाइम तक ऐसे ही चलता रहेगा, इसी तरीके की एक्टिविटी चलती रहेगी, और फाइनली फिर क्या होगा, सभी आइडियाज़ को कंबाइन करके कंबाइन किया जाएगा और फिर उसको डिस्कस किया जाएगा कि भाई क्या बेस्ट तरीका है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आइडिया जनरेट हो सकता है, ये भी एक मेथड है। Next fourth one is scamper. ये स्कैम्पर का एक एक्रोनिम है बेसिकली, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, scamper is an idea generation technique that utilizes action verbs as the stimuli. मतलब इसमें जितने भी लेटर्स यूज हो रहे हैं, हर एक क्या एक हर एक की एक एक्शन वर्ब है, ठीक है ना, और उन सब का यूज़ करके हम आइडिया जनरेट करते हैं। तो इसमें एक तरीके की चेक लिस्ट होती है, it is a kind of check list, ठीक है। ये कब यूज़ होती है, it assist the person in coming up with ideas for improvement in an existing product और फॉर मेकिंग न्यू प्रोडक्ट। तो चाहे आप नया प्रोडक्ट बना रहे हो या एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट में ही कुछ इंप्रूवमेंट करना चाह रहे हो, दोनों जगह ये टेक्निक यूज़ हो सकती है।
तो देखिए <coughs> जैसे मैंने आपको बताया कि ये क्या है, एक एक्रोनिम है, तो हर एक लेटर का एक क्या एक मतलब है, एक, एक एक्शन वर्ब को वो डिनोट कर रही है, ठीक है ना, which is use in the creative ideas. तो एस का मतलब क्या है, सब्सटीट्यूट। सी का मतलब क्या है, कंबाइन। इसका मतलब कि आप कुछ सब्सटीट्यूट करो जो आपने प्रोडक्ट बनाया है, ठीक है ना, या दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट को जब आप कंबाइन करते हैं तो एक नया आइडिया जनरेट हो सकता है, कुछ नया आइडिया आपको मिल सकता है। जब आप दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट्स को कंबाइन करेंगे तो हो सकता है कुछ नया ही प्रोडक्ट बन जाए, ठीक है ना। ए फॉर एडप्ट, ठीक है ना, एम फॉर मॉडिफाई। तो जब आप कुछ एडप्ट करेंगे, कुछ मॉडिफाई करेंगे प्रोडक्ट में, ठीक है ना, या पुट टू अनदर यूज़, या उसको कहीं और यूज़ करेंगे, तो उससे भी क्या हो सकता है, आइडिया जनरेट हो सकता है, ठीक। या एलिमिनेट और रिवर्स, या आप उस प्रोडक्ट में से जब कुछ हटा दोगे, निकाल दोगे, या रिवर्स इंजीनियरिंग करोगे, तो उससे भी आइडिया जनरेट हो सकता है। तो कुल मिला के ये सारी क्या है, एक्शन वर्ब में सब एक्टिविटीज़ हैं। जब ये सब चीज़ें आप करते हो प्रोडक्ट के साथ में, ठीक है, तो उससे क्या है, नया नया आइडिया जनरेट हो सकता है, ठीक है। अब इसके बाद फिफ्थ है the five W plus H method, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ये जब आप अपने आप से या किसी ग्रुप में बैठ के ये सारे क्वेश्चन पूछोगे क्या कि who, what, where, why and when, ठीक है, तो इससे क्या होगा, कई सारे आइडियाज़ जनरेट होने लगेंगे, ठीक है ना, कई सारे आइडियाज़ आने लगेंगे कि भाई यही प्रोडक्ट आप क्यों यूज़ कर रहे हो, ठीक है ना, इसी तरीके से क्यों किया, ठीक है। तो इससे क्या नई नई चीज़ें डेवलप होती हैं, नए नए आइडियाज़ डेवलप होते हैं। लास्ट वन is सिनेटिक्स। ये क्या है, a problem solving methodology that triggers the thought process of which the subject may be unaware. तो ये बेसिकली एक तरीका, एक मेथड है जो लोगों के थॉट प्रोसेस या सोच को क्या करता है, ट्रिगर करता है, ठीक। और इससे क्या होगा, ताकि जो लोग होंगे वो क्रिएटिव आइडियाज़ को जनरेट कर सकेंगे, कुछ सोच सकेंगे। तो ये भी एक मेथड है। क्लियर?